Welcome to kitchen kraft. आज हम आलू और टमाटर की सब्जी बनाएंगे। वैसे तो सभी के घरों में अक्सर ये सब्जी बनती है, लेकिन जब हम शादी ब्याह में इस तरह की सब्जी खाते हैं तो उसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया होता है। तो आज हम halwai जिस तरह से ये सब्जी बनाते हैं उसी तरह से ये बनाएंगे। ये सब्जी हम उबले हुए आलू में से बनाएंगे, फिर भी वो टेस्ट में बहुत ही बढ़िया बनती है। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बाजू में दिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिले। मैंने यहाँ पर 3 उबले हुए आलू लिए हैं जो वज़न में 300 ग्राम के करीब है। आलू को उबालकर उसके छिलके निकाल देंगे और आलू को इस तरह से मोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। बहुत बारीक हमें कट नहीं करना है। 2 आलू को हम बचा कर रखेंगे, जिसको हम सब्जी में मैश करके डालेंगे ताकि उसकी जो तरी है वो गाढ़ी बने। एक टमाटर लिया है मीडियम साइज़ का। छोटी वाली जो साइड है उससे हम टमाटर को कद्दूकस कर लेंगे। अगर आपके पास टमाटो की प्यूरी पड़ी है तो आप वो प्यूरी भी डाल सकते हैं, तकरीबन आधे कप जितनी। तड़के के लिए मैंने 3 टेबलस्पून तेल लिया है, उसमें एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का और 3 साबुत लौंग डालेंगे। उसके बाद 1 टीस्पून सरसों डालेंगे और थोड़ा सा जीरा डालेंगे। आप चाहे तो दोनों आधा आधा करके भी डाल सकते हैं। गैस की फ्लेम को अभी हमने मीडियम रखना है। जब सरसों और जीरा चटकने लगे तो 10 से 12 करी पत्ता डालेंगे, 2 हरी मिर्च डालेंगे और 1 टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। एक बार मिक्स कर लेंगे। 1 टेबलस्पून काश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। मिर्च डालने के तुरंत ही बाद हम टमाटर डाल देंगे। टमाटर को हमें 1 से 2 मिनट के लिए भूनना है। अब हम गैस की फ्लेम को स्लो कर देंगे। जब टमाटर अच्छी तरह से भून जाए तो उसके अंदर नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, हाफ टी स्पून मेथी का मसाला डालेंगे, 1 टेबलस्पून धनिया जीरा पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून गरम मसाला डालेंगे। अच्छी तरह से अभी एक बार और मिक्स कर लेंगे। मसाले डालने के बाद 1 मिनट तक हम और भूनेंगे। इस तरह तड़के में हल्दी और मिर्च डालने से सब्जी का कलर बहुत ही बढ़िया आता है। 1 मिनट के बाद उसके अंदर 1 कप पानी मिलाएंगे। गैस की फ्लेम अभी हम फास्ट कर देंगे। जब पानी इस तरह से उबलने लगे तो गैस की फ्लेम को स्लो कर देंगे। आप देख सकते हैं कि मिर्ची का कितना बढ़िया कलर दिख रहा है सब्जी में। अब हम इसके अंदर उबले हुए आलू ऐड करेंगे। 2 आलू जो मैंने बचा के रखे थे उसको मैंने इस तरह से मैश कर लिया है। आलू को मैश करके सब्जी में डालने से सब्जी की जो तरी है वो बहुत ही गाढ़ी बनती है।
अच्छी तरह से मिक्स करके 2 मिनट के लिए हम और इसे कुक होने देंगे। 2 मिनट के बाद हम 1 टेबलस्पून जितना गुड़ मिलाएंगे। गुड़ बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको मीठा पसंद नहीं है तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। 1 मिनट और इसे पकाएंगे ताकि गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। अभी आप देख सकते हैं कि जो तरी है वो थोड़ी सी पतली है, लेकिन जैसे सब्जी ठंडी हो जाएगी वो थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी। अगर आपको और गाढ़ी करनी है तो आप 2 से 3 मिनट और इसे गैस पे रख सकते हैं। 1 मिनट हो चुकी है तो गैस हम बंद कर देंगे। हम फिर से एक तड़का लगाएंगे जिसमें हाफ टी स्पून तेल लेंगे और तेल गर्म होने पर उसके अंदर हाफ टी स्पून हींग डालेंगे और थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, 2 से 3 चम्मच जितना पानी डालेंगे। इस तड़के को अब हम सब्जी के ऊपर डालेंगे। सब्जी बनने के बाद इस तरह हींग का तड़का लगाने से सब्जी में हींग का बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। आप चाहे तो हींग को पहले जो हमने तड़का किया उसमें भी डाल सकते हैं, लेकिन इस तरह तड़का लगाने से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। सब्जी बनकर तैयार है। उसे मैंने पूरी और हरी मिर्च के साथ सर्व किया है। तो इस तरह से आप सब्जी बनाकर ज़रूर ट्राई करें और आपके व्यू कमेंट करके बताना ना भूलें। अगर आज की recipe आपको पसंद आई है तो ये वीडियो को लाइक करें और उसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करना ना भूलें। तो फिर से मिलेंगे एक नई recipe के साथ।